आइडिया इस्टेडी सेंटर में आप सबीचा स्वागत है नमस्कार मेरा नाम अब्रेस है और हम लोग इस वीडियो में वर्ग मुल यानि की स्क्वाइल लूट के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि वर क्या होता है कोई भी संख्या है अगर उसी को हम दो बार गुड़ा करेंगे तो जो हमें रिजल्ट प्राप्त होगा उसे हम उस संख्या का वर करते हैं जैसे मालो हमारी कोई संख्या पांच है पांच में हमें एक बार आओ पांच का गुड़ा करेंगे तो हमें मिलेगा 25, तो हम कह सकते हैं कि 5 का वर्ग है वो 25 है, यानि कि 5 का वर्ग जो है वो 20 है, इसके बाद हम जामते हैं वर्गमूल क्या होता है, वर्गमूल का मतलब है कि कोई भी हमारी संख्या है, हम उसको खंडों में इस तरह विवाजित करें, कि जो 2 खंड हमें बहुत प्रेंट है यह जो है एक पढ़ला फर्मूला है यहें फने कि लिखा जाता है इसका जाता है तो इसको हम लिख सकते हैं इसी तरह अगर यहां पर घात में किनी दो वर्मूलों का गुड़ा करें लिख सकते हैं यानि कि जैसे यहां पर गुड़े अंडरूट 5 है तो इसको हम लिख सकते हैं अंडरूट 5 गुड़े 5 क्योंकि यहां पर अगर कोई संथ्या नहीं लिखी तो यहां पर हमारा इस तरह लिख सकते हैं इसी तरह यहां पर्मूला दिया है N A की पावर M तो इसको लिख सकते हैं A की पावर M बटे M उदाहर देंस से देखते हैं जैसे यहां पर ऐसी संख्या है इसको लिख सकते हैं 5 की पावर 3 बटे 2 देखते हैं जैसे m a की power m है तो इसको लिख सकते हैं a की power n yn yn यानिकी a इसी तरह अगर यहाँ पर ये most पर पांस का स्कुरार दिया हुआ है इसको मतीस की आसी पावर डू ग Dev job यानिYou तो इससी तरह जो है जो हम सरल केंगे को 10 आए इसी तरह एक पा हो अगर अडरूट फिर अडरूट यहां पर एज़ाट में और यहां पर घाट में M है और यहां पर एज़ाट में है चुसके अंदर दोनों में हैं इसलिए एक कवरें कामा आमलेए में यह पार्मुला हो जाएगा इसी तरह यहां पर दोनों में यह वारा चीज है तो इसको हम कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस य यानि कि यह डिस्ट्रिब्यूशन के लाउप दो है कहाणी में फॉलो करता है यह हमारे वरंगों से संबंदित कुछ कि इसके बारे मैंने अभी आपके बताया किसी की संच्या का वर्गमों कैसे लिकालते हैं अब हम इसके बारे जालते हैं तो किसी की संच्या का वर्गमों निकालने के लिए दो विदी है पहली विदी है गुड़नखंट विदी और दूसरी विदी है भाग विदी अब हम गु है कि दो दो मिन चार गुदी सा जी दो चार लोग शार दो से भाग देखे नहीं तो एक फंद दो दो तंशे दस वो दो मिन चार कि दो निसे दस एग आरा वह सत्य जोगा दो शाग बारा कि अधितर और आधा है तो हम इस सब इनरेखर लेते हैं इतना या है यान्जी दो गुणे दो एक, दो, तीन, चार, पांच, चेट, साथ, आख, नो, दस दो का दस बाई लोगा लोगा फिर एक, दो, तीन, चार, पांच, छेट, साथ, आख, नो, दस क्योंकि हमें वर्गमूल निकाना है वर्गमूल में करगी में यहाँ पर दो होता है तो हम इसमें दो दो का जोड़ा बनाते हैं एक दो तीन एक यहाँ से चार और पांच इसमें दो के पांच जोड़े हैं तो जोड़े में इसे एक अक्सा लिख लेते हैं यानि कि 2 गुने 2 गुने 2 यानि कि total हमारे 10 दो के 10 अक्सर हैं जिसमें से हमने 5 यहां लिखेए हैं इसी तरह तीन का जोड़ा हो उना है तो यहां चोड़ा हो 1959 प्रीख बिस्लेगा तो यहां इने 2000 स्थाcation 7 ühr गुने 2000 समेस आmos 2 4000 उनने econom 사法 96 है, इस विजी को हम गुड़ल फंड बेथी कहते हैं, भाग विजी से वर्गमूल निकालना, मालो हमारी कोई संख्या है, 7921, हम लोग इस संख्या का भाग विजी से वर्गमूल निकालेंगे, तो भाग विजी से वर्गमूल निकालने के लिए सबसे पहले हम देखेंगे कि कि वो संह्ख्या हमारी फूर संख्या है कि नहीं ? अगर हमारी संह्ख्या फूर संख्या है इसमें हम दाएं से जोढा बनाता है यानि कि दो संख्याउइं को इक डठा करते है तो जैसे हमारा लाश Leh 221 है 21 और इसके पहले हमारी 79 हम इसका वर्व भाग भी से निकालेंगे तो हमारा पहला जो जोड़ा है वह है 89 है अब हम देखते है कि किस संख्या का वर्व जो है 89 के पास पड़ता है या 89 के बराबर है तो हम देखते हैं यहां कि 8 कवर्व 64 होता है 9 कवर्व 81 होता है क्योंकि 81 जो है इससे ज्यादा है इसलिए हमारा यहां पर 8 का वर्व इसमें जाएगा बहाड़ी में तो 8 कवर्व यहां आएगा 64 यहां पर 8 आएगा इसमें से घटा लेते हैं तो आएगा 24 यहां पर 2 संख्याएं करते हैं जब हमसादगा तरीके से भाग देते हैं वहां पर एक एक संख्या नीचे लेके आते हैं लेकिन वर्मूल के केस में जब हम जोड़ा बनाएं पुदा पुदा जो है जोड़ा नीचे आता है तो हमारी संख्या बनगे 1521 यहां पर यह जुड़ जाता है नहीं होगा हमारा सूला अब हम देखेंगे 1521 यहां से कितनी बार यह जाएगा अब यहां पर एक नियम है ध्यार रखना है कि यहां पर हम दो संख्या लिखेंगे वही संख्या से इसमें गुड़ा करेंगे माल्वा हम यहां पे 2 दिख रहे हैं, इसमें 2 से ली कुड़ा होगा, फिक है? तो जैसे माल्वा हमारा है, यहां पे 16 है, तो हम जानते हैं कि 16 धह मां 160 होता या इसकी शुरूप इतीन संख्राए लकाते हैं, कि कि बाद बाद जाएगा, 16 धह मां 160, यानि कि 10 धा, अगर हम यहा पढ़ेगा कौन सी संका से इकटेगा 9 से हम बुड़ा करते हैं 9,9 कैसी यह खांसिलार 9,5,6,9,9,6,9, 15 यहां पिर 9 है यहां भी 9 लिता जाएगा यह हमारे ब्हारी फगर इस तरह हम भार विजिय से वर्मूट निकाल पहीं है अगर मालिजी है, कोई तीन अंकों की संध्या है, मालिजी है हमारी 235 है, अब हमने इसका वर्णोल लिकालना है, इसमें तो हम सोचेंगे, जोड़ा बनेगा नहीं, ऐसा नहीं है, यहां पर जानीजे से जोड़ा बनाएंगे, और इसके आगे जीरो लगा के तो एक जोड़ा हम यहां पे लिए रखते हैं यहां जाएगा एक दो पांच पीर निखी आएगा इन दोनों को जोड़ लेखते हैं पर दो दो रही जाएगा मायने सूटे अरेजा कि इस तरहा में भाग विदी से वर्गोल लिकाए। अब हम किसी दसंवलो संख्या का वर्गोल लिकालके देखते हैं एक उद्धाभर लेते हैं माली की पूई संख्या है 11 दसंख्या है जी रो आठ आठ नौ अब हमें इसका वर्गून लेना है बाद लिजी से तो हम पैसे लेए तो सबसे पहले यह हमारी पूर संख्या है इसको हम पेर बनाएंगे तो इसमें दो ही संख्या है इसका पेर बनाएगा इसके बाद हम दसंदों के बाद जो संख्या है इनका पेर बनाएगा दसंदों के ब तो तीन का उबर विलोगे 11 के पास आता है, यहां पे 3 आ जाएगा, यह जाएगा 9, यहां पे 2, यहां जुड़ जाएगा यही 6 हो जाएगा, इसके बाद हम जैसे भाव के दिमें करते हैं, सिंपल भाव देने के केस में, दसमलों उपर लिखेंगे, और पूरा एक पेयर नीचे उतावएगे, अब हमारा यहां पे 6 है, इसके बाद हम यहां का दो हमके लेते हैं, यह 20 है, यहां पे 6 है, तो 6 को 20 में भाव देंगे, तो लगभा, तीन वार गुड़ा करते हैं, शेली क यहां जाएगा 119, अब इसको फिर से माइनस करते हैं, तो आएगा 9, 1, 1, 9, फिर इसके बाद एक पे रहे हम नहींचे आ जाएगा, यहां पे जूर जाएगा 6, 6, इसके बाद हो, अब यहां पे 66, 66 आ जाएगे, इसके बाद पे हम यहां पे बदाएटी रेक लेके, त्यान से बुड़ा करेंगे, तो 198 आ जाता है, तो यहां पे हम तीन बाद लेके जाते हैं, जेखते हैं निकमाया, तो तीन से जब इसमें बुड़ा करेंगे, वाड़ेगा 9, 8, 9, यह हमारा तीन से बुड़ा करने पे डिवाइड होगा, तो यह हमारा बदाएगा 0, तो इसका दस यहां आपके तीन अन्पोतर, तो पैसे रिकारेंगे, इसके लिए हम क्या रहेंगे, कि पंद्रा के बाद में दसम्लो लगाएगे और सुन्दी लिएगे, एक पेर बनाएगे, फिर एक और पेर बनाएगे, मतलब जितना हमें जबुड रहे हम सुन्दी के पेर बना सकते है तो कि बसंगों के बाद सूर ने लगाने से सनिता पर कोई तोहा नहीं पड़ता है इसके बाद हम इसको solve करके देखते हैं तो इसके बाद हम देखेंगे कि 15 के पास कौन सी संख्या का वर्ग है तो यह 3 का वर्ग है तो यहाँ आएगा 9 यह हो जाएगा 6 यहां पर जोड़ेगे तो 6 हो जाएगा, इसके बाद यहां पर गसंदो लिखाएगा और 200 नी जो है रादी इसके बाद हम रहेंगे कि आप कौन सी संख्या पर इसमें भाग देगे, तो जो है 600 के आसपास आएगा, यह ध्यान रखना होता है, हम यहां जो संख्या लिखते हैं उसी संख्या इसमें गुड़ा होता है, तो 6 से यहां पर 6 है, तो लगभा 10 है, तो एक बाद हम 9 से गुड़ा लेक्ते देखते हैं, तो 9 मुरे 9 हो जाएगा, 81, 8, 95, 95, 95, तो यह हमारा जो है, 600 से जादा है, इसके मतलब यहां पर 8 से गुड़ा होता है, यहां पर 8 से इसको माइनस करेंगे तो आएगा, इसके बाद हम फिर एक 2 सुम्य वापस नीचे उड़ाते हैं, और फिर हम जो है, भागरते हैं, इस तरह यह प्रिप्रियां तब तक करते रहते हैं, जबतर हमें अभेशी संख्या नहीं मिलगा, यानि कि जैसे दसम्लों के 3 अंग तक जो आवsam हमारी घन हो जागा, जैसे मालो कोई संख्या एन है, तो एन वुरे एन गुरे n, यह हमारा एन का घन हो गए, यानि कि मालों हमें 2 का घन निकालना है, तो हो जाएगा 2 गुरे 2 गुरे 2 यानि कि 8 आको अब घनमोल निकालने 270 है व्रमारे म्मारा अधिर सर्थ है !! तब सब्सक्राइब गुरत करते है। इसको गुरत काते हैं इसके अबसे पहले हम इसा बुर्ण पर्ट करते हैं दो सब्हागें दो एकांदो, दो चोटे हाँ एक मांदो पॉन सेटास, तोटे सोड़ इसके वान दो सब्हादे चोटे हाँ तब इसको लिए सेने, इसका बुर्ण पर काला है, दो गुरे दो, गुरे दो, गुरे तीन, गुरे तीन, गुरे तीन गुरे तीन, गुरे तीन, गुरे तीन क्योंकि यहां पर टाड़ी में तीन है इसलिए हम इसका धनमूल निकाल लेगे लिए तीन-तीन का पेर बनाते हैं तो तीन-तीन का पेर हम बनाएंगे और उसमें से यही संख्या हम बाया निकाल लेगे यानि कि दो बुड़े तीन बुड़े तीन त्या जाएगा दो तिनी सित्रिक अठारा यानि कि यह मुँआरी जो संख्या है यह 18 का धन्मूल जो है अठारा का अठारा को अमदर तीन बार गुड़ा करेंगे तो हमें जो है यही संख्या प्राफ्टों पांच जार आठ सो बद्रिस झाल